नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, P S M P G college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बात की थी आपसे भूतल की संकल्पना, भूदृश्य की संकल्पना, अवस्थिति की संकल्पना और क्षेत्रीय विभेदशीलता यानी कि भिन्नता की संकल्पना के बारे में। ठीक है दोस्तों, आज हम बात करते हैं जो भूगोल की बची हुई संकल्पनाएं हैं, उसमें से पहली संकल्पना है आपकी मापनी की संकल्पना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी के तल के विभिन्न स्थानों तथा क्षेत्रों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, और उन्हें मानचित्र पर प्रदर्शित भी किया जाता है। यह हमें पता है कि पृथ्वी जो भूगोल है वो भूतल का अध्ययन है। भूतल के अंतर्गत स्थानों व क्षेत्रों का अध्ययन किया जाता है और साथ ही साथ इनको हमें मानचित्र पर प्रदर्शित भी किया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। <clears throat> दो स्थानों के बीच की दूरी तथा किसी क्षेत्र या प्रदेश के क्षेत्रीय आकार यानी क्षेत्रफल को मापनी की सहायता से मानचित्र पर प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, यानी इसमें दूरी को दिखाया जाता है और क्षेत्रफल को दिखाया जाता है। <clears throat> मापनी का उपयोग दूरी, क्षेत्रफल, कोण, तापमान आदि की माप के लिए किया जाता है। अगर आपसे कोई पूछता है कि मापनी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, तो दूरी मापने के लिए, क्षेत्रफल मापने के लिए, कोण मापने के लिए और तापमान मापने के लिए किया जाता है। ठीक है, भौगोलिक मानचित्र पर दूरी और क्षेत्रफल की माप के लिए मापनी की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो आपने देखा कि भौगोलिक मानचित्रों पर दूरी और क्षेत्रफल की माप के लिए किन की आवश्यकता होती है, मापनी की आवश्यकता होती है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि मापनी होती क्या है आखिर। मानचित्र पर किन्हीं दो बिंदुओं की दूरी और भूतल पर उन्हीं दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी के अनुपात को, ये आपको वर्ड याद रखना है, ये इसका की पॉइंट है, अनुपात को हम मापनी या मानचित्र की मापनी कहते हैं। ठीक है, मान लीजिए कि आपका एक मानचित्र है, ठीक है, तो मानचित्र पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी और इसी धरातल पर यानी कि इसी भाग में अगर चले जाएं, मान लीजिए कि ये आपका भारत का मानचित्र है, ठीक है, तो मानचित्र पर हमने दो बिंदु ले लिए, ठीक है, और फिर जाकर के हम भारत के वास्तविक धरातल पर जाकर इन्हीं दो बिंदुओं के बीच की वास्तविक दूरी को जब मापते हैं तो इन दोनों का अनुपात ही क्या कहलाता है, मापनी कहलाता है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं मापनी प्रदर्शन हेतु विधियां कौन सी हैं। तो मापनी के प्रदर्शन हेतु सामान्यतः तीन विधियों का प्रयोग किया जाता है। कौन कौन सी?
साधारण कथन विधि, रेखा द्वारा या ग्राफ द्वारा और प्रदर्शक भिन्न या प्रतिनिधि भिन्न द्वारा इसका प्रदर्शन किया जाता है। यानी कि मापनी प्रदर्शित करने की तीन विधियाँ हैं, ठीक है। इसी के आधार पर मानचित्र मापनी को तीन प्रकारों में बांटा गया है। यानी कि मापनी को उनकी बनाने की विधियों के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है। पहला है आपका कथनात्मक मापनी, यानी कि स्टेटमेंट स्केल, जिसमें मापनी को साधारण कथन द्वारा व्यक्त किया जाता है। जैसे हम कह दें सीधा सीधा कि एक सेंटीमीटर बराबर पचास किलोमीटर के, ठीक है। तो मानचित्र पर जब आप जाओगे, कोई भी मानचित्र ले लो, मान लो कि कोई भी ये भारत का मानचित्र है, तो एक सेंटीमीटर बराबर पचास लाख किलोमीटर को प्रदर्शित करेगा, ठीक है। कहने का मतलब यही है। दूसरा, दूसरी मापनी है आपकी रैखिक मापनी, इसे हम रचनात्मक मापनी भी कहते हैं, यानी लीनियर स्केल और कंस्ट्रक्टिव स्केल, जिसमें दूरियों को एक सरल या वक्र रेखा के सहारे प्रदर्शित किया जाता है। कहने का मतलब है कि जैसे हमने उसमें बताया कि एक सेंटीमीटर बराबर पचास लाख किलोमीटर, तो अब हम इसमें क्या बताएंगे, एक हम मान लीजिए कि पाँच सेंटीमीटर की रेखा खींच लेंगे, ठीक है। तो प्रत्येक सेंटीमीटर आपका कितने किलोमीटर बता रहा है, पचास किलोमीटर। तो यानी कि अब ये पाँच सेंटीमीटर की लाइन है, तो पाँच सेंटीमीटर बराबर दो करोड़ पचास लाख किलोमीटर को प्रदर्शित करेगा, ठीक है। अगली है आपकी प्रदर्शक भिन्न या प्रतिनिधि भिन्न, ठीक है। इसको हम इंग्लिश में रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन या इसे शॉर्ट में आरएफ भी कहते हैं, जिसमें दो दूरियों को दो, दो दूरियों के अनुपात को साधारण भिन्न द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। जैसे हमने पहले में बात की कि एक सेंटीमीटर बराबर पचास लाख, सॉरी, पचास लाख किलोमीटर की, ठीक है। तो अब हम इसे भिन्न में प्रदर्शित करेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसे एक बटे पचास लाख, ठीक है। तो ये आपका प्रदर्शक भिन्न विधि द्वारा हो गया, जिसे आप प्रतिनिधि भिन्न भी कहते हैं, ठीक है। इसमें जो अंश का मान होता है, यानी जो अंश होता है आपका भिन्न में आपका जो सबसे ऊपर होता है ये आपका अंश है, और नीचे वाला आपका, इसे हम हर कहते हैं, ठीक है। तो जो अंश का मान होता है भिन्न में या प्रदर्शक भिन्न में, वो सदैव एक होता है, और अंश तथा हर दोनों समान मापन इकाई के होते हैं। यानी कि ये भिन्न अगर लिखी है आपकी, तो ये अगर सेंटीमीटर में होगा तो ये भी सेंटीमीटर में ही होगा आपका, यानी अंश और हर की इकाइयाँ दोनों समान होती हैं, ठीक है।
अब मानचित्र पर रैखिक मापनी सबसे अधिक उपयोगी मानी जाती है, यानी अगर आपसे कोई पूछता है कि कौन सी मापनी सबसे अधिक उपयोगी है तो रैखिक या रचनात्मक मानी मापनी सबसे उपयोगी है। क्यों है? क्योंकि मानचित्र के मानचित्र के छोटा या बड़ा होने के साथ साथ ये भी छोटी और बड़ी हो जाती है, ठीक है। रैखिक मापनी के कुछ मुख्य प्रकार इस प्रकार हैं, यानी कि जो रैखिक मापनी होती है कुछ प्रकार भी हैं। साधारण मापनी यानी सिंपल स्केल, कर्णवत मापनी यानी डायगोनल स्केल, समय मापनी या समय दूरी मापनी जिसे हम टाइम स्केल या टाइम डिस्टेंस स्केल भी कहते हैं, तुलनात्मक मामी या मापनी यानी कॉम्परेटिव स्केल, वर्गमूल मापनी यानी कि स्क्वायर रूट स्केल और घनमूल मापनी यानी क्यूब रूट स्केल और वर्नियर मापनी यानी वर्नियर स्केल, ठीक है। तो ये आपके रैखिक मापनी के प्रकार हैं। इनका अध्ययन हम प्रैक्टिकल में या टेक्निक्स में आपका विस्तृत अध्ययन करते हैं, या आप सिंपल सा समझ सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, किसी भी मानचित्र पर प्रदर्शित मापनी के आकार के आधार पर, ये आपको याद रखना है कि किसी मानचित्र पर प्रदर्शित मापनी के आकार के आधार पर उसे सामान्यतः तीन श्रेणियों के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। यानी आकार के आधार पर बात हो रही है। तो कौन-कौन सी मापनियां हैं आपकी? बृहत मापनी, मध्य मापनी यानी मीडियम स्केल, लघु मापनी यानी कि स्मॉल स्केल, ठीक है। इसके अलावा एक और होती है आपकी, चौथा होता है आपका कोडेस्ट्रॉल, कोडेस्ट्रॉल, ठीक है। तो इसे भी मापनी के अंतर्गत ही लिया जाता है, तो इसे आप अपने माइंड में रखेंगे कोडेस्ट्रॉल, ठीक है। बृहद मापनी के द्वारा भूतल के छोटे क्षेत्र को अपेक्षाकृत बड़ा दिखाया जाता है। तो बृहद मापनी में क्या होता है आपका, छोटा सा क्षेत्र होता है, जैसे आपका खेत, ये आपका छोटा क्षेत्र है, कोई गांव हो सकता है, नगर हो सकता है, तो ये छोटे क्षेत्र को बड़ा करके दिखाया जाता है इस मापनी की सहायता से, यानी बृहद मापनी की सहायता से, ठीक है। इसमें किसी नगर, ग्राम, ब्लॉक, तहसील, जनपद आदि को प्रदर्शित करने के लिए बृहद मापनी उपयुक्त होती है। तो इसकी कुछ मापें हैं, जैसे एक अनुपाते पचास, एक अनुपाते पाँच सौ, एक अनुपाते एक हज़ार आदि इसके उदाहरण हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका मध्यम मापनी। इसका प्रयोग मध्यम आकार के प्रदेशों के लिए किया जाता है, ठीक है। प्रदर्शक भिन्न जैसे एक अनुपाते पचास हज़ार, एक अनुपाते पच्चीस हज़ार आदि इसके उदाहरण हैं। स्थलाकृतिक मानचित्र इसी मापनी पर बनाए जाते हैं। ये आपको याद रखना है कि स्थलाकृतिक मानचित्र किस मापनी पर बनाए जाते हैं, तो मध्यम मापनी पर ही बनाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपकी लघु मापनी, यानी इसमें भूतल के किसी बृहद भूखंड जैसे कि महाद्वीप या संपूर्ण विश्व को प्रदर्शित करने के लिए उपयुक्त होती है। प्रदर्शक भिन्न इसकी होती है, जैसे एक अनुपाते पचास लाख, एक अनुपाते दस एक करोड़, एक अनुपाते दो करोड़, कुछ इस प्रकार की आपकी मापनियाँ होती हैं, ठीक है। अब आपको समझने वाली बात यह है कि बड़े आकार का कोई अगर क्षेत्र होता है तो उसे हम लघु मापनी से दिखाते हैं, ठीक है। और अगर छोटा कोई क्षेत्र होता है तो उसे हम बृहद मापनी से दिखाते हैं। तो ये आपको डिफरेंस याद रखना है, ठीक है। आगे देखते हैं, क्षेत्रफल के यानी क्षेत्रफल यानी आकार के अनुसार प्रदेशों को तीन बृहद वर्गों में बांटा गया है, ठीक है, वर्गीकृत किया जाता है। बृहद प्रदेश यानी मैक्रो रीजन, जैसे महाद्वीप, महासागर, महादेश, ठीक है। मध्य प्रदेश यानी मेसो रीजन, जैसे आपके मध्य आकार के देश या प्रदेश। लघु प्रदेश यानी माइक्रो रीजन, जैसे जनपद, ब्लॉक, नगर, ग्राम आदि। ये आपके आकार के आधार पर तीन प्रकार के प्रदेश हैं, ठीक है। उल्लेखनीय है कि वृहद प्रदेश को प्रदर्शित करने के लिए लघु मापनी और लघु प्रदेश को दिखाने के लिए वृहद मापनी का प्रयोग किया जाता है, जैसे हमने ऊपर भी बताया आपको। और मध्यम आकार प्रदेशों को मध्यम मापनी के द्वारा दिखाया जाता है। मानचित्र पर सूक्ष्म तथ्यों को प्रदर्शित करने हेतु बृहद मापनी और स्थूल तथ्यों को दिखाने के लिए लघु मापनी का उपयोग किया जाता है। सूक्ष्म का मतलब छोटे क्षेत्रों को दिखाने के लिए बृहद मापनी और स्थूल स्थूल यानी कि बड़े क्षेत्रों को दिखाने के लिए लघु मापनी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये आप डिफरेंस याद रखेंगे। अब इसके बाद अगली आपकी संकल्पना है प्रदेश की संकल्पना। इसे हम प्रादेशिक संकल्पना भी कहते हैं। Concept region, concept of region और रीजनल कंसेप्ट, ठीक है। भौगोलिक अध्ययन की दो प्रधान विधियां हैं, ये आपको याद रखना है कि भूगोल का अध्ययन हम दो विधियों के आधार पर करते हैं। कौन सी? क्रमबद्ध विधि यानी कि सिस्टमैटिक मेथड और प्रादेशिक विधि यानी कि रीजनल मेथड, ठीक है। इसके आधार पर ही, ही भूगोल को क्रमबद्ध भूगोल यानी कि सिस्टमैटिक Geography और प्रादेशिक भूगोल यानी रीजनल Geography दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, प्रदेश एक क्षेत्रीय इकाई होता है, ठीक है। यहाँ थोड़ा हम ये समझ लेते हैं कि क्रमबद्ध विधि आपकी क्या होती है। क्रमबद्ध विधि में पूरे विश्व को एक इकाई मानकर भौगोलिक तत्वों का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। ये आपका क्या है? क्रमबद्ध विधि है, ठीक है। वहीं दूसरी ओर पूरे विश्व को हम अलग-अलग प्रदेशों में बांटकर इन प्रदेशों का अलग-अलग क्रमबद्ध विधि से ही वैज्ञानिक अध्ययन करते हैं। लेकिन हमने क्या किया, पूरे विश्व को अलग-अलग प्रदेशों में बांट दिया। तो ये आपकी कौन सी विधि है? ये आपकी प्रादेशिक विधि है, ठीक है। अब हम देखते हैं आगे। प्रदेश एक क्षेत्रीय इकाई होता है जिसके अंतर्गत विशिष्ट अथवा समान अभिलक्षण यानी यूनिक और सिमिलर करेक्टर पाए जाते हैं, ठीक है। अपने विशिष्ट अभिलक्षणों के कारण ये अन्य भूभागों से भिन्नता रखता है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि जो प्रदेश होता है वो किस कारण भूभाग अलग भूभागों से भिन्नता रखता है, तो अपने विशिष्ट अभिलक्षणों के कारण, ठीक है। यानी कि अगर आपका एक प्रदेश ये है मान लीजिए कि एक प्रदेश ये है और दूसरा प्रदेश ये है, तो इसकी विशेषताएँ अलग होंगी, यानी कि विशिष्ट अभिलक्षण होंगे, तो इसके अलग होंगे, यानी विशिष्ट अभिलक्षण इसके अलग होंगे। तो जब इनकी विशेषताएँ दोनों की अलग होंगी तो ये फिर अलग अन्य भूभागों से भिन्नता रखते हैं, यानी इसकी विशेषता जो है वो इस प्रदेश की विशेषता नहीं हो सकती। इसी आधार पर ये भिन्नता एक दूसरे से रखते हैं, ठीक है। एक प्रदेश के अंतर्गत किसी तत्व या तत्वों की समानता पाई जाती है, जैसा हमने बताया कि एक आपका ये प्रदेश है, दूसरा ये है, तो यहाँ की विशेषताएँ अलग हैं और यहाँ की विशेषताएँ अलग हैं, यानी इनमें तत्वों की विशेषताओं में समानता होती है, यानी कि इतने पूरे प्रदेश में जो तत्व पाया जाएगा उसकी समानता पाई जाएगी, इसमें जो तत्व पाया जाएगा उसकी समानता पाई जाएगी, लेकिन इन दोनों में एक ही विशेषता नहीं पाई जा सकती, ठीक है। आगे देखते हैं, विभाजन के किसी निश्चित आधार पर जितनी दूरी तक समानता या समरूपता पाई जाती है उसे एक प्रदेश के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। कहने का मतलब है कि अगर यहाँ पर कोई तत्व पाया जा रहा है और उसमें समानता है यदि, तो यह तत्व जितनी दूरी तक समानता रखेगा या समरूपता रखेगा उतनी ही दूरी तक इस प्रदेश का विस्तार पाया जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इस प्रकार एक प्रदेश की विशेषताएँ दूसरे प्रदेश से भिन्न होती है, जैसा हमने पहले भी बताया। ये पॉइंट आपको याद रखना है क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि अमेरिकी भूगोलवेत्ता डी व्हिटलसी ने बताया कि एक प्रदेश में कम से कम 16 विषय या उपादान या टॉपिक्सों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो कितने टॉपिक बताए इन्होंने? 16 टॉपिक का अध्ययन किया जाता है और इनके आधार पर ही प्रदेश का सीमांकन किया जा सकता है, ठीक है। मॉन्ग हाउस ने प्रदेश की परिभाषा इस प्रकार की है, पृथ्वी तल का वह इकाई क्षेत्र जो अपने विशिष्ट अभिलक्षणों के कारण अपने समीपवर्ती अन्य इकाई क्षेत्र से भिन्न समझा जाता है उसे हम प्रदेश कहते हैं या प्रदेश कहलाता है, ठीक है। इस प्रकार विषय व, विषय या उपादानों यानी कि टॉपिक्स के आधार पर प्रदेश की चार श्रेणियां बनाई जा सकती हैं। यानी विषय के आधार पर प्रदेश कितने प्रकार के होते हैं? चार चार प्रकार के। नंबर एक, एकल एकल विषय प्रदेश यानी सिंगल टॉपिक रीजन। दूसरा है आपका बहुल विषय प्रदेश यानी मल्टीपल टॉपिक रीजन, संपूर्ण विषय प्रदेश यानी टोटल टॉपिक रीजन, और विशिष्ट प्रदेश या कंपेज, ठीक है, विशिष्ट प्रदेश या कंपेज। आगे देखते हैं, एक तत्व की समानता के आधार पर सीमांकित प्रदेश को एकल विषय प्रदेश कहते हैं। यानी कि जैसे आपका ये ये प्रदेश है तो हम इसमें केवल एक ही तत्व की समानता को लेंगे, ठीक है। एक तत्व की समानता को प्रदेश ले लिया तो ये अब आपका क्या हो गया, एकल प्रदेश हो गया। जैसे मृदा प्रदेश, मान लीजिए कितना कोई प्रदेश है, इसमें हमने केवल मृदा के तत्व को ले ले लिया, ठीक है। वनस्पति वनस्पति प्रदेश तो केवल वनस्पति के तत्व को ले लिया, भाषा प्रदेश तो केवल भाषा के तत्व को ले लिया, ठीक है।
अब कई तत्वों की समानता के अनुसार निर्धारित प्रदेश बहुल प्रदेश कहलाते हैं। उसमें हमने क्या किया, एक ही तत्व को लिया और उसी की समानता देखी तो एकल प्रदेश। अब कई तत्वों की समानता ली तो बहुल प्रदेश, जैसे आपका प्राकृतिक प्रदेश, आर्थिक प्रदेश, जलवायु प्रदेश। आगे देखते हैं, यदि किसी भूभाग में समस्त सोलह तत्व, सोलह तत्व बताए किसने थे, विटलसी महोदय ने, कि किसी प्रदेश में सोलह तत्वों का होना जरूरी है, ठीक है। यदि किसी भूभाग में समस्त सोलह तत्व दूसरे भूभाग के उन्हीं तत्वों से क्रमशः मिलते हैं तो ऐसे प्रदेश को संपूर्ण विषय प्रदेश कहा जाता है, ठीक है। यानी कि अगर आपका एक ये प्रदेश है और दूसरा ये प्रदेश है आपका, ठीक है, तो आप परिभाषा में भी देख सकते हैं, यदि किसी भूभाग में समस्त सोलह तत्व किसी दूसरे भूभाग के उन्हीं तत्वों से क्रमशः मिलते हैं तो ऐसे प्रदेश को संपूर्ण विषय प्रदेश कहते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर भी जो तत्व हैं और यहाँ पर भी तत्व हैं, अगर ये समानता रखते हैं आपस में तो इसे हम संपूर्ण प्रदेश कहते हैं। या कह सकते हो कि एक ही प्रदेश में अगर एक ही प्रदेश में अगर ये सभी सोलह तत्वों की समानता पाई जाती है तो ये आपका संपूर्ण प्रदेश कहलाता है, ठीक है। और इसे ही विटल्सी ने कई तत्वों की समानता पर आधारित प्रदेश को कंपेज कहा। ये आपको याद रखना है कि प्रदेश के लिए कंपेज शब्द किसने दिया था, तो विटल्सी महोदय ने दिया था, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि एक आपका अगर ये प्रदेश है तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे सोलह तत्वों की ही समानता पाई जाए। अगर सोलह में से अगर दस तत्वों की भी समानता पाई जा रही है तो ये आपका क्या कहलाएगा, संपूर्ण प्रदेश ही कहलाएगा। और इसे ही इन्होंने कंपेज कहा, ठीक है। जैसा कि उन्होंने बताया भी है कि कई तत्वों की समानता, यानी कि सोलह जरूरी नहीं कि सोलह तत्वों की समानता हो, लेकिन कई तत्वों की समानता पर आधारित प्रदेश को हम कंपेज कहते हैं, ठीक है, जिसमें तत्वों का क्रम और संख्या परिवर्तनीय होती है, यानी कि तत्वों की संख्या बढ़ भी सकती है और परिवर्तन भी हो सकता है। आगे देखते हैं, कंपेज बहुल विषय प्रदेश और संपूर्ण विषय प्रदेश के मध्य की स्थिति है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि बहुल प्रदेश में हमने क्या देखा था कि कई तत्वों की समानता थी, संपूर्ण प्रदेश में हमने देखा था कि सोलह तत्वों की समानता थी, ठीक है। लेकिन कंपेज में क्या है कि इन दोनों के मध्य का जो स्थिति होती है उसे हम कंपेज कहते हैं, ठीक है। यानी कि सोलह से कम हो और कई तत्वों से अधिक हो तो ये आपका क्या कहलाएगा, कंपोज कहलाएगा, जिसमें तत्वों की संख्या घटती बढ़ती रहती है, ठीक है। इसके बाद है आपका प्रदेशों के प्रकार। प्रदेशों को दो वृहद भागों में विभक्त किया जाता है। कौन-कौन से? जननिक प्रदेश यानी कि जेनरिक रीजन और विशिष्ट प्रदेश यानी स्पेसिफिक रीजन, ठीक है। समान अभिलक्षणों तथा स्थानिक कार्यात्मक संबंधों के अनुसार जननिक प्रदेश को दो प्रकारों में फिर से विभक्त किया जाता है। किसके आधार पर? समान अभिलक्षणों और स्थानिक कार्यात्मक संबंधों के आधार पर। कौन कौन से हैं? समरूप प्रदेश, जिसे लाक्षणिक प्रदेश भी कहते हैं, यानी कि फॉर्मल रीजन, कार्यात्मक प्रदेश यानी कि फंक्शनल रीजन, ठीक है। तो समरूप प्रदेश कौन से होते हैं? इसके अंतर्गत एक या कई अभिलक्षणों या विषयों की समरूपता पाई जाती है, ठीक है। ऐसे प्रदेश भूमंडल पर कई जगह स्थित होते हैं, जैसे पर्वतीय प्रदेश, सागर तटीय प्रदेश, जलवायु प्रदेश, प्राकृतिक प्रदेश, कृषि प्रदेश, औद्योगिक प्रदेश, आर्थिक प्रदेश और सांस्कृतिक प्रदेश आदि समरूप प्रदेशों के ही उदाहरण हैं। आप आपको याद रखना है कि समरूप प्रदेशों में क्या होता है कि एक या कई तत्वों की समरूपता पाई जाती है, ठीक है। दूसरा है आपका कार्यात्मक प्रदेश। इस प्रदेश का निर्धारण कार्यात्मक संबंधों के आधार पर किया जाता है। प्रायः किसी केंद्र स्थल या नगर और उसके आसपास के क्षेत्रों के मध्य विभिन्न कार्यात्मक संबंधों के आधार पर ऐसे प्रदेशों का निर्धारण किया जाता है। जैसे आपका नगर प्रदेश यानी कि सिटी रीजन, इसके विशिष्ट उदाहरण हैं। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए एक आपका ये शहर है, ठीक है, शहर का एक केंद्रीय भाग होता है, ठीक है, और केंद्र भाग के जो चारों ओर जो क्षेत्र होता है आपका, उसमें कार्यात्मक संबंध पाया जाता है। जैसे कि जो नगर होता है आपका, नगर वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करता है, ठीक है, उत्पादन करता है और इस उत्पादित पदार्थ को इस आसपास के क्षेत्र के लिए भेजता है, ठीक है, भेजता है। तो इसमें क्या है आपका कार्यात्मक संबंध पाया जाता है। इसे केंद्र आधारित प्रदेश यानी कि नोडल रीजन्स भी कहते हैं। किसे? कार्यात्मक प्रदेश को। इसे संगठनात्मक यानी ऑर्गेनाइजेशनल प्रदेश भी कहते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो आपका कार्यात्मक प्रदेश होता है उसे केंद्र आधारित प्रदेश यानी कि नोडल रीजन, संगठनात्मक प्रदेश यानी कि ऑर्गेनाइजेशनल रीजन्स भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद अगली संकल्पना है आपकी कालिक परिवर्तन की संकल्पना यानी कंसेप्ट ऑफ टेम्पोरल चेंज, ठीक है। पर्यावरण के सभी तत्व चाहे वे प्राकृतिक हों या मानवीय, जड़ हों या चेतन, सभी परिवर्तनशील हैं और उनके स्वरूप में परिवर्तन की प्रक्रिया निरंतर क्रियाशील रहती है, ठीक है। यानी कि पृथ्वी पर कोई भी तत्व जो आपको दिखाई दे रहा है, ना केवल पृथ्वी पर, पूरे संसार में जो भी तत्व दिखाई दे रहा है उसमें कुछ ना कुछ निरंतर परिवर्तन हो रहा है। यहाँ तक कि विचारों में भी लगातार परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता ब्रूंज के शब्दों में, हम में से संबंधित प्रत्येक वस्तु परिवर्तित हो रही है। प्रत्येक वस्तु या तो बढ़ रही है अथवा घट रही है। वास्तव में कुछ भी गति रहित या परिवर्तन रहित नहीं है, यानी कि परिवर्तन परिवर्तन प्रकृति का नियम है। ठीक है। प्रकृति के नियम अनुसार प्रत्येक जीव या वस्तु की उत्पत्ति होती है, उसका क्रमिक विकास होता है और अंततः उसका विनाश हो जाता है। यही तीन सत्य हैं आपके कि चाहे जीव हो या वस्तु हो, उसकी उत्पत्ति होती है, उसका क्रमिक विकास होता है और अंततः उसकी विनाश या उसकी मृत्यु हो जाती है। इसे ही हम जीवन चक्र कहते हैं और विकास का ये क्रम प्राकृतिक और सांस्कृतिक सभी तत्वों पर लागू होता है आपका। ठीक है। एक जीवन चक्र में ही देखें, जैसे कि आपका इंसानों का ही जीवन चक्र होता है, तो सबसे पहले आपकी बाल्यावस्था होती है, फिर युवावस्था, फिर प्रौढ़ावस्था और फिर वृद्धावस्था आती है आपकी, और अंततः आपकी मृत्यु हो जाती है। तो ये भी आपका जीवन चक्र है। तो चाहे प्राकृतिक तत्व हो या सांस्कृतिक तत्व हो, उनमें लगातार परिवर्तन हो रहा है। ठीक है। संसार में उत्पन्न होने वाले प्रत्येक जीव या तत्व का विनाश निश्चित है। यही एक आपका सत्य है कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है, चाहे वो तत्व हो यानी कि वो या जीवित हो या मृत हो, या, या कह सकते हैं कि जैविक हो या अजैविक हो, सभी की मृत्यु निश्चित है। विभिन्न तत्वों में परिवर्तन की गति भिन्न भिन्न होती है, किंतु परिवर्तन की प्रक्रिया निरंतर क्रियाशील रहती है। गतिशील पृथ्वी से संबंधित सभी प्राकृतिक और सांस्कृतिक तत्व परिवर्तनशील हैं, जिसके कारण उनका वर्तमान स्वरूप अंतिम तथा स्थायी नहीं है, बल्कि विकास की प्रक्रिया की एक अवस्था को प्रकट करता है जो भविष्य में उसी रूप में नहीं रह सकता है। ठीक है, आज जो जैसा आपको दिखाई दे रहा है, जरूरी नहीं है कि यह उसका अंत है, हो सकता है उसका प्रारंभ हो। ठीक है, प्राकृतिक भूदृश्य की भांति सांस्कृतिक भूदृश्य भी कालानुसार परिवर्तित होते रहते हैं। आज जो एक लघु ग्राम है, यानी कि जो गाँव है आपका, वह भविष्य में विकसित होकर एक कस्बा, फिर नगर, फिर महानगर आदि का स्वरूप धारण कर सकता है। इसी प्रकार वर्तमान नगर या महानगर आगे चलकर नष्ट भी हो सकता है। इस प्रकार परिवर्तन की प्रक्रिया सतत क्रियाशील रहती है। ठीक है, यानी कि जो आपको आज शहर बड़े-बड़े दिखाई दे रहे हैं, वो छोटे से पहले गांव थे, फिर गांव से वो कस्बे में बदल गए, कस्बे से नगर में, नगर से फिर महानगर में बदल गए। तो इस प्रकार इसका क्रम चला है। इसी प्रकार आज जो आपको महानगर दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है वो कल जा कर के नष्ट भी हो जाएं। ठीक है, भूतल पर परिवर्तन कार्य कर, परिवर्तन करने वाली शक्तियों को तीन वर्गों में रखा गया है। यानी कि जो परिवर्तन करती हैं वो तीन शक्तियां हैं। कौन-कौन सी? भौतिक शक्तियां, जैविक शक्तियां और मान-, मानव शक्तियां।
तीन शक्तियाँ हैं आपकी। परिवर्तनकारी भौतिक शक्तियाँ यानी फिजिकल फोर्सेस में पृथ्वी की आंतरिक शक्ति, सौर शक्ति और गुरुत्वाकर्षण शक्ति, यानी कि भौतिक शक्तियों में तीन शक्तियों को सम्मिलित करते हैं, पृथ्वी की आंतरिक शक्ति, सूर्य की शक्ति और गुरुत्वाकर्षण शक्ति को, ठीक है। पृथ्वी की आंतरिक शक्तियाँ भूतल पर सदैव असमानता उत्पन्न करने में क्रियाशील रहती हैं, यानी कि भूतल को या तो ऊपर उठा देती हैं या नीचे धंसा देती हैं, असमानता पैदा करती हैं, ठीक है, जो कहीं धरातल को ऊंचा उठा देती हैं और कहीं उसे नीचा कर देती हैं। इनके द्वारा कुछ परिवर्तन दीर्घकाल में भी होते हैं, जैसे कि महाद्वीप और महासागर निर्माण, वलित पर्वतों का निर्माण, महाद्वीपों का उन्मंजन या निमंजन आदि। और कुछ परिवर्तन आकस्मिक भी होते हैं या अल्पकालिक भी होते हैं, जैसे अल्पकालिक होते हैं जिनके परिणाम अल्प अल्पकाल में ही प्रकट हो जाते हैं, जैसे आपका ज्वालामुखी और भूकंप, ठीक है। सूर्य शक्ति, तो सूर्य शक्ति यानी कि सूर्य जो है वो शक्ति का महापुंज है, जो पृथ्वी की सतह तथा उसके वायुमंडल में होने वाले समस्त परिवर्तनों का कर्ता और नियंत्रक है। भूतल पर तापमान के असामान्य वितरण से वायुदाब में भिन्नता उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि आपको पता है कि तापमान और वायुदाब में विपरीत संबंध होता है, यानी कि जहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा वहाँ पर वायुदाब आपका कम होगा, और जहाँ पर यानी कि तापमान आपका सॉरी यानी कि टेम्परेचर जहाँ प्लस होगा वहाँ पर आपका वायुदाब यानी कि प्रेशर आपका लो हो जाएगा, और जहाँ पर टी आपका माइनस होगा वहाँ पर आपका प्रेशर प्लस होगा, ठीक है, यानी कि विपरीत संबंध पाया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रकार की वायुमंडलीय दशाएं जैसे हवाएं, आंधी, तूफान और चक्रवात, वर्षा आदि की वर्षा, हिमपात, कोहरा, ओस आदि उत्पन्न होते हैं। इससे पृथ्वी के समस्त जीवधारू जीवधारी, पशु, वनस्पति, मनुष्य आदि प्रभावित होते हैं, ठीक है। पृथ्वी की गुरुत्व शक्ति एक अदृश्य शक्ति है जो भूतल की समस्त वस्तुओं को अपने केंद्र की ओर आकर्षित करती है। इसके कारण ही जल सदा ऊंचाई से नीचे की ओर गति करता है। आपको पता है कि गुरुत्वाकर्षण का नियम न्यूटन महोदय ने दिया था, किस पुस्तक में दिया था? तो प्रिंसिपिया पुस्तक में सोलह सौ सत्तासी में दिया था, यानी सोलह सौ सत्तासी में प्रिंसिपिया प्रिंसिपिया पुस्तक थी आपकी, और न्यूटन महोदय ने दिया था आपका गुरुत्वाकर्षण का नियम, ठीक है। आगे देखते हैं, अब इसके बाद आपकी परिवर्तनकारी शक्तियों में हमने देखा था भौतिक शक्तियाँ। भौतिक शक्तियों में आपकी पृथ्वी की आंतरिक शक्तियाँ और सौर सूर्य की शक्ति और आपकी थी गुरुत्वाकर्षण शक्ति। दूसरी शक्ति है आपकी जैविक शक्ति। जैविक शक्तियों के अंतर्गत पेड़ पौधों और पशु एवं जीव जंतुओं यानी कि जीव जंतु भी भूतल पर परिवर्तन लाने में सदैव संलग्न रहते हैं, ठीक है। मनुष्य अनेक प्रकार से धरातल के प्राकृतिक स्वरूप में परिवर्तन करता रहता है, जैसे जंगलों को काटकर खेत बनाता है और फसलें उगाता है, सड़कों, नहरों, पुलों आदि का निर्माण करता है। वह गांव और नगर बसाना, भूगर्भ से खनिज पदार्थों को निकालना, उद्योग धंधे लगाना मानव द्वारा प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन का उदाहरण है। यानी कि मनुष्य प्रकृति में लगातार परिवर्तन करता रहता है। उपर्युक्त विवेचन से स्पष्ट है कि भौतिक, जैविक और मानवीय शक्तियों द्वारा कालानुसार मतलब समय के अनुसार परिवर्तन दो प्रकार का होता है, या तो वो अल्पकालिक होता है या तो वह दीर्घकालिक होता है, ठीक है। जैसे ऋतु परिवर्तन, दैनिक ऋतु प्रवास, ग्रामीण और नगरीय क्षेत्र के मध्य श्रमिकों का अब, अभिगमन व दिन रात का होना आदि आपके अल्पकालीन परिवर्तन हैं, यानी जो कम समय के परिवर्तन होते हैं। जबकि हजारों लाखों वर्षों में होने वाले परिवर्तन दीर्घकालीन परिवर्तन कहलाते हैं। जैसे आपका भौमिकीय परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन आदि इसके प्रमुख उदाहरण हैं। तो आपके परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपकी अगली संकल्पना, जिसका नाम है स्थानिक अंतःक्रिया की संकल्पना, यानी कंसेप्ट ऑफ स्पेशियल इंटरेक्शन, ठीक है। इसे भी देखते हैं। स्थानिक अंतःक्रिया यानी अन्योन्य क्रिया का अभिप्राय दो या दो से अधिक भौगोलिक क्षेत्रों के बीच होने वाली पारस्परिक क्रिया प्रतिक्रिया, संपर्क, स्थानांतरण और संयोजन से है। यानी कि दो क्षेत्र हैं आपके, मान लीजिए एक क्षेत्र ए है, दूसरा क्षेत्र आपका बी है, ठीक है। तो इनके मध्य जो क्रिया होगी या प्रतिक्रिया होगी, संपर्क होगा या स्थानांतरण होगा तथा संयोजन होगा, इसे ही हम क्या कहते हैं, स्पेशियल इंटरेक्शन कहते हैं, ठीक है। दो दो स्थानों या क्षेत्रों के बीच होने वाली स्थानिक अंतःक्रिया वस्तुओं, विचारों, मनुष्यों की गतिशीलता और संपर्क का परिणाम होती है, ठीक है। यानी कि दो क्षेत्रों के मध्य जो आपका इंटरेक्शन हो रहा है वो किस कारण से हो रहा है, या तो वस्तुओं के कारण या विचारों के कारण या मनुष्यों की गतिशीलता के कारण या संपर्क संपर्क के परिणाम स्वरूप हो रहा है, ठीक है।
स्थानिक अंतःक्रिया के लिए दो या अधिक स्थानों या व्यक्तियों का होना अति आवश्यक है, यानी कि इंटरेक्शन के लिए दो व्यक्तियों का होना या दो वस्तुओं या दो स्थानों का होना अति आवश्यक है। इसके बाद है आपका, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो उनके मध्य अंतःक्रिया प्रारंभ हो जाती है। अंतःक्रिया द्विपक्षीय प्रक्रिया है, यानी कि बिना दो पक्षों के हो, बिना दो पक्षों के अंतःक्रिया हो ही नहीं सकती, ठीक है। अब दो पक्ष में एक स्थान भी हो सकते हैं, दो दो व्यक्ति भी हो सकते हैं, दो विचार भी हो सकते हैं या दो तत्व भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, लेकिन दो पक्ष तो होने ही चाहिए आपके, जिसमें दोनों पक्ष कम या अधिक मात्रा में एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। स्थानिक अंतःक्रिया के लिए दो मौलिक दशाएँ हैं, कौन-कौन सी? संपर्क यानी कांटेक्ट और संचार यानी कि कम्युनिकेशन का होना अनिवार्य है, जिनके अभाव में स्थानिक अंतःक्रिया नहीं हो सकती। यानी स्थानिक अंतःक्रिया होने के लिए क्या चीज़ें होनी चाहिए? एक तो संपर्क होना चाहिए, दूसरा आपका कम्युनिकेशन होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, दो स्थानों या क्षेत्रों के मध्य संपर्क होना अंतःक्रिया का प्रारंभिक बिंदु है। यानी कहने का मतलब यह है कि पहले जो दो क्षेत्र होते हैं उनका संपर्क होता है, सबसे पहले प्रारंभिक बिंदु है। पारस्परिक संपर्क जितना ही अधिक होगा, दो क्षेत्रों के मध्य अंतःक्रिया उतनी ही अधिक होगी, ठीक है। यानी कि दो स्थानों को न लेकर के अगर हम दो व्यक्तियों को ले लें, अगर मान लीजिए कि ए व्यक्ति और बी व्यक्ति, तो इनके मध्य जितना अधिक संपर्क होगा, यानी कि जितनी अधिक बातचीत होगी, ठीक है, उतने ही उनके मध्य अंतःक्रिया अधिक होगी। दो स्थानों या दो स्थानों के बीच जनसंख्या के आवास प्रवास तथा वस्तुओं एवं विचारों के आदान प्रदान से पारस्परिक संपर्क स्थापित होता है। दो स्थानों के बीच संपर्क के दो प्रधान माध्यम हैं, यानी कि दो दो जो क्षेत्र हैं आपके, उनके मध्य संपर्क किस कारण से हो सकता है, उसके लिए यातायात के साधन होने चाहिए या संचार के साधन, यानी कि इन्हीं दो माध्यमों से संपर्क होता है। किसके कारण? यातायात के माध्यम या संचार के माध्यम से। नवाचार यानी कि इनोवेशन और विचारों का प्रसार या विसरण यानी कि डिफ्यूजन प्रायः संचार साधनों के माध्यम से होता है, ठीक है। यानी कि जो आपके विचार हैं या नवाचार है वो किसके माध्यम से उसका प्रचार प्रसार होता है, तो संचार साधनों के माध्यम से। वर्तमान समय में डाक, तार, टेलीफोन, रेडियो, दूरदर्शन, पुस्तकें, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, इंटरनेट आदि संचार के प्रमुख साधन हैं। यानी कि ये सभी क्या हैं आपके संचार के साधन हैं, जिनके द्वारा विचारों, संदेशों आदि का स्थानांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान को सुगमतापूर्वक किया जा सकता है, ठीक है।
यानी कि इन संचार के साधनों के द्वारा हम क्या भेजते हैं, या तो विचारों को भेजते हैं या संदेशों को भेजते हैं, ठीक है। प्राचीन काल में संचार माध्यमों की सीमितता के कारण दूरवर्ती यानी कि दूर दूर क्षेत्रों में या प्राकृतिक अवरोधों से आबद्ध क्षेत्रों में संपर्क नहीं हो पाता था, जिसके कारण स्थानिक अंतःक्रिया भी कम होती थी, ठीक है। लेकिन आज तीव्रगामी संचार माध्यमों के द्वारा विश्व के विभिन्न भाग परस्पर बहुत निकट आ गए हैं और उनके बीच की जो संपर्क है वो दूरी बहुत कम हो गई है। जैसे आपका रेडियो, दूरदर्शन, इंटरनेट, अखबार आदि के माध्यम से विश्व भर के समाचार प्रतिदिन मिलते रहते हैं। एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसी सूचना या समाचार के पहुँचने में भी कुछ ही मिनट का समय ही पर्याप्त होता है। अब तो समय ये आ गया है कि मिनट नहीं सेकंड। जैसे आपका ईमेल आईडी है अगर आपकी, ठीक है, और आपको दूसरे व्यक्ति के पास कोई सूचना भेजनी है तो अगर आपको उस व्यक्ति का भी ईमेल आईडी पता है तो आप एक सेकेंड में मैसेज भेज सकते हो, ठीक है। विश्व के विभिन्न भागों के संसाधनों तथा उत्पादनों में पर्याप्त भिन्नता पाई जाती है, जो व्यापारिक क्रिया का मूल आधार है। स्थानिक अंतःक्रिया स्थानिक अंतःक्रिया संयोजक और वियोजक दोनों प्रकार की होती है। यानी कि आपकी अंतःक्रिया कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कौन कौन सी? संयोजक भी हो सकती है और वियोजक भी हो सकती है। जो अंतःक्रिया दो क्षेत्रों के मध्य सहयोग, सद्भावना, एकीकरण और संगठन आदि को बढ़ाने वाली होती है, उसे हम संयोजक अंतःक्रिया कहते हैं। ठीक है, तो आपको पता चला कि संयोजक क्रिया क्या होती है, जो दो क्षेत्रों को जोड़ती है, सहयोग करती है, सद्भावना लाती है, एकीकरण करती है, वो संगठन करती है, उसे हम संयोजक कहते हैं। ठीक है, जबकि इसके विपरीत जो अंतःक्रिया विघटन करती है, यानी कि एक दूसरे से दूर ले जाती है, पृथक्करण यानी कि अलग करती है, अलग करने में सहायक होती है और परस्पर संघर्ष उत्पन्न करती है, उसे हम वियोजक अंतःक्रिया कहा जाता है। ठीक है, जैसे भारत देश में जब अंग्रेज आए थे तो उन्होंने क्या अपनाया था? वियोजक अंतःक्रिया को अपनाया था। क्यों? कि उन्होंने अपनाया था फूट डालो और राज करो, यानी कि दो व्यक्ति अगर रोज हंसते बैठते हैं, बोलते चालते हैं, तो इनको एक दूसरे से अलग कर दो और फिर राज करो। ठीक है, तो यही जो अंग्रेजों की नीति थी वो थी फूट डालो और राज करो। वो किस पे आधारित थी? वियोजक अंतःक्रिया पर आधारित थी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज इस वीडियो में यहीं तक। इसमें हमने जो आपकी भूगोल की संकल्पनाएं बची थी उन पर भी बात, बात की हमने, जिसमें हमने बात की मापनी की संकल्पना, इसके साथ साथ हमने बात की आपसे मापनी की सहायता पर बात की हमने, स्थानिक अंतःक्रिया की संकल्पना पे बात की, प्रदेश की संकल्पना पर बात की। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, जो पिछला वीडियो था उसका Pdf और जो ये वाला वीडियो है इसका Pdf आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, जहां से आप उस Pdf को डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमेशा मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।